अस्सलाम वालेकुम बच्चों, उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे, अच्छे से होंगे और पढ़ाई भी अच्छे से कर रहे होंगे, हमारी वीडियोस ध्यान से देख रहे होंगे। तो ये जो वीडियो है ये CLASS 8 के लिए है। आज की वीडियो में हम दरसी किताब का एक सबक पढ़ने जा रही है। एक कहानी है जो शफ़क़त फ़रहत ने लिखी है। सबक का नाम है चूचू बेगम। ये एक कहानी है। चलिए हम सबक शुरू करते हैं। एक नन्ही सी चिड़िया चोंच में घास का सूखा तिनका लेकर झरोखे से अंदर आई। इसने ये तिनका उस जगह रख दिया जहां वो घोंसला बना रही थी। ये चिड़िया बड़ी मेहनत और लगन से अपना घोंसला बनाने में लगी हुई थी। वो तिनकों, दरख्तों के पत्तों, कपड़ों के करनों, तरह तरह के धागों और तितलियों को अपने घोंसले का हिस्सा बनाती जा रही थी। शाम होते होते घोंसला तैयार हो गया और चिड़ा और चिड़िया चैन से अपने घोंसले में जाकर सो गए। ठीक वैसे ही जैसे आप अपने घरों में इत्मीनान, चैन और बेफिक्री की नींद सोते हैं। जब बाहर सख्त गर्मी हवा चल रही हो, बारिश का मौसम हो, सर्दी हो तो घर की छत आपको गर्मी, सर्दी, भीगने और बीमारी पड़ने से बचाती है। कहते हैं कि इंसान की बुनियाद बुनियादी ज़रूरतें रोटी, कपड़ा और मकान है। अभी घोंसला बने दो ही दिन हुए थे कि मालिक की नज़र इस पर पड़ी और नौकर से घोंसला तुड़वा दिया। चिड़िया बेचारी चू चू करके बहुत रोई। जब इसका गम कुछ कम हुआ तो तो फिर घोंसला बनाने में लग गई। इस बार इस बार नौकर ने बनने से पहले बनने से पहले ही घोंसला तोड़ दिया। किसी का घर छीन जान जाने या टूट जाए तो बड़ी तकलीफ़ होती है। जितना बड़ा जुल्म किसी परिंदे को पिंजरे में कैद करना है, इससे भी बड़ा जुल्म उसका घोंसला तोड़ना है। कुछ दिनों बाद नौकर छुट्टी पर गया तो तो चिड़िया ने दोबारा घोंसला बनाया और रहने लगी। इसमें दो नन्हे मुन्ने बच्चे दिखाई दिए। बच्चों से सभी प्यार करते हैं। नौकर ने आकर बच्चे देखे तो इससे भी बच्चों से प्यार हो गया। इसने सोचा कि बड़े होने तक घोंसला नहीं तोड़ूंगा। बच्चों को देखकर तो मालिक भी नरम पड़ गया और उसकी बीवी ने तो सख्ती से मना कर दिया कि घोंसले को हरगिज़ हाथ न लगाया जाए, क्योंकि बहुत से काम हाथ न लगाया जाए। बच्चों को देखकर तो मालिक भी नरम पड़ गया, क्योंकि हरगिज़ हाथ न लगा घोंसले को हरगिज़ हाथ से न छेड़ा जाए, क्योंकि बहुत से काम की चीज़ें बहुत से बहुत से काम की चीज़ें घोंसले में मिल जाया करती थी।
बहुत सी काम की चीज़ें घोंसले में मिल जाया करती थी, जैसे किताबें पैक करने के लिए सुतली, सुई, धागा, सेफ्टी पिन, हेयरपिन। जब भी बीवी साहिब को ज़रूरत होती, कुर्सी पर चढ़कर हाथ डालकर निकाल लेते और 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 जिस दिन इसकी खोई हुई अंगूठी भी चिड़िया के यहाँ हिफाजत से रखी हुई मिली, उस दिन तो मियाँ बीवी ने खुश होकर चिड़िया की दावत की। अब चिड़िया मालिक के भी छोटे मोटे काम करने लगी, जैसे एक दिन पोस्टमैन मालिक का ख़त नीचे डालकर चला गया। तब चिड़िया हिम्मत करके लिफाफे अपने चोंच में उठाकर किसी न किसी तरह फुदक फुदक कर ऊपर ले आई और इसे दरवाजे पर गिरा दिया। इस तरह वो लिफाफा मालिक को मिल गया। मालिक चिड़िया के मोहसिन और मेहरबान थे। मौका मिलते ही हमें किसी के एहसान का बदला चुका देना चाहिए। बहरहाल चिड़ियों और इंसानों की दोस्ती सदियों से चली आ रही है और हमेशा चलती रहेगी, इसलिए कि परिंदों की चहकारे, चिड़ियों की चूं चूं दुनिया के बहुत से मीठी नियामतों में से है। इस सबक से हमें ये नसीहत मिलती है कि अगर हम किसी के साथ अच्छा करेंगे तो वो भी हमारे साथ अच्छा ही करेगा। हमें हमेशा दूसरों पे दूसरों के एहसानों का बदला चुका लेना चाहिए और उनके साथ अच्छे सलूक से अच्छे से पेश आना चाहिए। जानवरों के साथ कभी बदसलूकी नहीं करनी चाहिए, उनके घोंसलों को नहीं तोड़ना चाहिए और उनके बच्चों के साथ कभी छेड़खानी नहीं करनी चाहिए, क्योंकि जिस तरह हम अपने बच्चों से, हम अपने घरों से प्यार करते हैं, इसी तरह परिंदे भी अपने बच्चों से और अपने घरों से प्यार करते हैं। हमें हमेशा इनकी हिफाजत करनी चाहिए। Thank you.